Hello dear student, welcome again to Classic Concept Classes. आज के लेक्चर में हम लोग प्रॉब्लम करने वाले हैं और वो भी प्रॉब्लम हम लोग MORRISON AND BOYD, जो कि आइकॉनिक बुक है, मतलब टेक्स्ट बुक में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए इससे बढ़िया बुक आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इसमें कंटेंट बहुत ही ज़्यादा है, तो प्रॉब्लम करेंगे हम लोग इसका, और जो, अ, कॉन्सेप्ट अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया उस सारे कॉन्सेप्ट को प्रॉब्लम के हिसाब से हम लोग रिफ्रेश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रॉब्लम पहला है 1.1, which of the following would you expect to be ionic. पहले तो ये हमें फाइंड आउट करना है कि कौन-कौन सा Ionic होगा and which is non ionic, कौन नॉन Ionic होगा। Give, uh, give a simple electronic structure for each showing only valence electron, मतलब आपको यहाँ पे सिंपल इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर बताना है और इसमें सिर्फ वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमें दिखाना है। चलिए, तो Ionic एंड नॉन Ionic की बात किया जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग Ionic और नॉन Ionic की बात कर लेते हैं। तो Ionic बॉन्ड कब बनता है, देखिए ध्यान से देखेंगे, Ionic यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं, so this is ionic and non ionic, non ionic. तो Ionic बॉन्ड के लिए जो कंडीशन है जनरली, यहाँ पे रूल नहीं है, ये जनरली है, जनरली इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है। क्या होता है जनरली, हम यहाँ पे ऑलरेडी पहले लिख लेते हैं जनरली, क्योंकि, आ, केमिस्ट्री में कोई भी चीज़ परफेक्शन नहीं है, हमेशा कुछ ना कुछ यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो या फिर फिजिकल केमिस्ट्री हो, वहाँ पे एक्सेप्शंस आता है। तो यहाँ पे Ionic में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं। अगर जो बच्चे, अ, प्रीवियस क्लास नहीं अटेंड की हैं, प्लीज प्रीवियस क्लास को जरूर अटेंड करें, ऑलरेडी अपलोडेड है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा। नॉन Ionic में यहाँ पे जनरली हम लोग देखते हैं COVALENT BOND, तो इसमें शेयरिंग होता है, ठीक है, शेयरिंग होता है, इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग। अच्छा, नॉन इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कब होगा, जब इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट या एटम, हम एटम की बात करेंगे, इलेक्ट्रोनिगेटिव, अ, एटम को अपना इलेक्ट्रॉन देगा। ऐसा कहना थोड़ा सा गलत होगा। जब highly electronegative, uh, atom highly electropositive electron, uh, atom से अपना, अ, इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, छीन लेगा, ठीक है, तो इसे हम Ionic बॉन्ड कहेंगे। तो बॉन्ड जो बनेगा बिटवीन एटम्स, ध्यान से समझेंगे, बिटवीन एटम्स जो बॉन्ड बनेगा एटम के बीच में बनेगा, that are widely separated, that are widely separated, widely separated, ठीक है, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। Widely separated that is left to right, left to right, left to right in periodic table, in periodic table. Periodic table में जो लेफ्ट टू राइट होगा, जो वाइडली सेपरेटेड होगा, उसमें जनरली Ionic बॉन्ड बनता है, ठीक है। मतलब लेफ्ट में क्या होगा हमारा, अगर लेफ्ट की बात करें और राइट की बात करें तो लेफ्ट में हमारा मेटल होगा जो कि हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा, और राइट में अगर बात करें तो नॉन मेटल होगा, नॉन मेटल होगा, ठीक है, ओके। तो मेटल का टेंडेंसी होता है इसमें इलेक्ट्रॉन का जो बॉन्ड होता है, एक या दो या तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये आराम से नॉन मेटल इसको अपने इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पावर, मतलब नॉन मेटल का जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पावर होता है, कैपेसिटी होता है, वो ज़्यादा होता है, तो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ये क्या कर लेगा, खींच लेगा। तो जहाँ जहाँ वाइडली सेपरेटेड है वहाँ वहाँ, जिस कंपाउंड में एटम जो है वाइडली सेपरेटेड है, ठीक है, पीरियोडिक टेबल के हिसाब से, वहाँ वहाँ Ionic बॉन्ड बनेगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं Ionic कौन कौन सा हो सकता है। तो यहाँ पे Ionic जो हो सकता है हमारा, तो यहाँ पे प्रॉब्लम के कंटेक्स्ट में देखेंगे कि कौन सा मेटल है कौन सा नॉन मेटल है। तो देखिए अगर हम के बी आर को देखते हैं तो के बी आर क्या है हमारा, मेटल है पोटेशियम में, के बी आर में पोटेशियम मेटल है और ब्रोमीन नॉन मेटल है, तो ये कोवैलेंट बनाएगा। तो मैं जो जो कोवैलेंट बनाएगा, सॉरी Ionic बनाएगा, जो जो ये Ionic बनाएगा ए वाला, ठीक है, नॉन मेटल मेटल, तो जो जो Ionic है उसको हम रेड से मार्क करते हैं। So this is ionic, okay. N F three, अब देखिए एन एफ थ्री जो है पास पास है पीरियोडिक टेबल में, तो इस दोनों के बीच में जो ये हमारा क्या कहते हैं <clears throat> इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस होगा वो बहुत कम होगा, तो ये जो है नॉन Ionic बनाएगा, तो नॉन Ionic को ब्लू से हम लोग करते हैं, ठीक है, non ionic. C S O four है, कैल्शियम है और यहाँ पे सल्फर है, तो आप देखिए यहाँ पे सल्फर ऑक्सीजन है तो कैल्शियम मेटल है, तो ये Ionic बनाएगा। I think this is ionic, ये Ionic बनाएगा, ओके। पी एच थ्री फॉस्फीन का है, तो फॉस्फीन जो है आ, ये नॉन Ionic बनाएगा, ओके, तो इसको ब्लू से कर लेते हैं, नॉन Ionic बनाएगा, ओके। और एच टू एस सल्फर और हाइड्रोजन, एच टू एस ये हाइड्रोजन है और यहाँ पे हाइड्रोजन चूँकि डुएट बनाता है और यहाँ पे सल्फर है, तो ये जो है आ, कोवेलेंट बनाएगा, that is non ionic बनाएगा। सो नॉन Ionic, ये नॉन Ionic हो जाएगा। C H three C L carbon और क्लोरीन है तो ये भी नॉन Ionic, और हाइड्रोजन के साथ है तो ये भी नॉन Ionic बनाएगा। So this is non ionic. N H four C L, अब यहाँ पे अमोनिया है, क्लोरीन है, ठीक है, तो ये Ionic बनाएगा। तो Ionic को रेड से हम लोग मार्क कर लेते हैं, Ionic को रेड से मार्क कर लेते हैं। C H three O H ये non ionic that is covalent बनाएगा। तो कौन सा कंपाउंड Ionic बनाएगा और कौन सा नॉन Ionic बनाएगा ये डिपेंड करता है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, मतलब दो एटम के बीच का, के बीच में जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस है उस पर डिपेंड करता है। ओके, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब स्ट्रक्चर लिखते हैं हम लोग। चलिए स्ट्रक्चर में, के बी आर, पहला क्या है के बी आर, नीचे पेज ले लेते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। Ionic नॉन Ionic हमने सेपरेशन भी कर दिया उसका। K B R, so K B R, okay, bromine पे कितना, एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात। पोटेशियम पे एक अधिक है, तो पोटेशियम का एक इलेक्ट्रॉन जब, बी आर को ट्रांसफर हो जाएगा तो के प्लस बनेगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएगा, बी आर माइनस बनेगा। तो जो ट्रांसफर वाला इलेक्ट्रॉन है उसको रेड से दिखाते हैं, so this is B R minus. ये स्ट्रक्चर के बी आर का हो गया, ठीक है, ए वाला पार्ट हो गया। बी वाला <clears throat> जो है हमारा <clears throat> question में, बी क्वेश्चन है एच टू एस। तो देखिए एस पे कितना है, एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच, ठीक है, छः। अब दो हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन के लिए अगर एक हाइड्रोजन हम लोग, आ, ब्लू से ले लेते हैं, एक हाइड्रोजन यहाँ पे है और एक हाइड्रोजन यहाँ पे, ओके। सो अगर एक एक हाइड्रोजन शेयर कर ले, यहाँ पे एक एक हाइड्रोजन का शेयरिंग हो जाए तो क्या बन जाएगा, H two S. So we can write here H two S का स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा हमारा, एस <clears throat> एक दो तीन चार और शेयरिंग में एच एस, एच एस यहाँ पे एच एस हो जाएगा और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग का हो जाएगा एच एस। इस तरह से हाइड्रोजन का डुएट पूरा हो जाएगा और ऑक्सीजन, अ, सल्फर का ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है ए बी सी वाला पार्ट में हमारे पास N F three, N F three. तो देखिए एन एफ थ्री को कैसे लिख सकते हैं, एन एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। आ, नाइट्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन में पाँच होगा। एफ थ्री में हम लोग एफ एक दो, यहाँ पे एफ एक दो, यहाँ पे एफ एक दो। अब ये शेयर हो जाएगा ऐसे ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक है, और इसका ये शेयर हो जाएगा ऐसे। तो ये शेयरिंग से बॉन्ड बनेगा, COVALENT BOND बन जाएगा एन एफ थ्री, इस तरह से बॉन्ड बन जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर दिखाना है, तो हमें कैसे दिखाना होगा, हमें ऐसे दिखाना होगा, एक दो यहाँ पे एफ, ठीक है, यहाँ पे दो एफ है, यहाँ पे दो ऐसे एफ हो जाएगा, बाकी ऑक्टेट फ्लोरीन का इस तरह से हमें पूरा करना होगा। फ्लोरीन का ऑक्टेट यहाँ पे इस तरह से देखिए, ये प्रैक्टिस करने पे आपको समझ में सारा कुछ आएगा, ठीक है। और नाइट्रोजन पे इसके अलावा भी दो इलेक्ट्रॉन है, रेड से मैं उसको मार्क कर देता हूँ जिससे कि आपको समझ में आ जाए। ओके, ए बी सी वाला पार्ट हो गया, डी वाला पार्ट चलते हैं। डी वाले पार्ट में क्वेश्चन कह रहा है C H C L three, C H C L three, so C one one two three four, ठीक है। हाइड्रोजन एक है तो एक हाइड्रोजन यहाँ ले लेते हैं, और सी एल थ्री है, C L three one two three four five six और seven, C L one two three four five six और seven, C L one two three four five six and seven. Sharing कर लेते हैं। सो ये शेयरिंग हो जाएगा हमारा, ओके, ये शेयरिंग हो जाएगा हमारा, ओके, और ये डुएट हो जाएगा, राइट, ये शेयरिंग हो जाएगा। तो इस तरह से शेयरिंग अगर हो जाता है, अच्छा कार्बन का जो शेयरिंग होगा वो इस तरह से होगा, ठीक है, कार्बन क्लोरीन के साथ, यहाँ पे ये सी एल है, छूट गया, यहाँ पे सी एल है, ओके। तो अब जो बॉन्ड बनेगा वो इस तरह से होगा, C L one two three four five six और ये seven eight, one two C L आ जाएगा, one two three four five six seven eight, again यहाँ पे वन टू सी एल आ जाएगा, three four five six seven eight, और हाइड्रोजन के लिए ये डॉट वाला फॉर्मूला आ जाएगा। तो ये C H C L three हो गया, ओके। तो डी पार्ट हो गया हमारा। अभी और क्वेश्चन है इसी में, A B C D, E में है C A two S O four, C A S O four, E में है हमारा C A S O four. इसका आप होमवर्क मैं देता हूँ, इसको आप खुद से करें। डी में है, क्योंकि Ionic वाला मैंने एक ऑलरेडी करवा दिया है, ये डाइवेलेंट है। डी में है N H four C L, N H four C L. तो देखिए N H four C L, ये सी एल हो जाएगा one two three four five six seven, ठीक है। और यहाँ से आ, चार हाइड्रोजन अगर देखते हैं, वन हाइड्रोजन एक ऐसे, एक हाइड्रोजन ऐसे, ठीक है, एक हाइड्रोजन ऐसे, ठीक है, और एक हाइड्रोजन ऐसे, चार हाइड्रोजन हो गए यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा एक जो इलेक्ट्रॉन बचा ये इसको क्या करेगा, ट्रांसफ़र करेगा, और जब ट्रांसफ़र करेगा तो ये हमारा N H four C L इस तरह से बन जाएगा। देखिए ध्यान से, ये हमारा इस तरह से डॉट फॉर्मूला बन जाएगा। तो प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, बिना प्रैक्टिस किए तो ये एन एच फोर ये प्लस साइन हो जाएगा क्योंकि नाइट्रोजन एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा, और ये किस पे आ जाएगा, क्लोरीन माइनस पे, आ, क्लोरीन पे आ जाएगा, तो क्लोरीन पे एक इलेक्ट्रॉन का ज़्यादा, एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाएगा, सो ये हमारा माइनस हो जाएगा, तो C H four N H four C L, ठीक है। ये डी पार्ट हो गया। डी पार्ट के बाद A B C D E part में चलते हैं। ई पार्ट में है पी एच थ्री फॉस्फीन, बहुत ही इजी है, आराम से आप कर सकते हैं, ये होमवर्क के लिए है, आप फॉस्फीन का आप होमवर्क कर लें। एफ में है हमारा C H three O H, C H three O H alcohol है ये, इसको देख लेते हैं। तो C one two three four, okay, one two three four. उसके बाद ओ है, O one two three four five six, H है एच वन, और यहाँ पे एच है, ठीक है, ये एच हो जाएगा, ये एच हो जाएगा, ये एच होगा। तो कनेक्टिविटी कौन सा एटम किससे कनेक्टेड है ये भी गिवन रहेगा आपको क्वेश्चन में। अब यहाँ पे देखिए शेयरिंग कीजिए, हाइड्रोजन के लिए डुएट हो जाएगा, इस हाइड्रोजन के लिए भी डुएट हो जाएगा, इस हाइड्रोजन के लिए भी डुएट हो जाएगा। ऑक्सीजन के लिए आठ चाहिए, देखिए ऑक्सीजन के लिए ये आठ हो गया, और हाइड्रोजन के लिए डुएट चाहिए, हाइड्रोजन के लिए डुएट हो गया, कार्बन के लिए ऑक्टेट चाहिए, कार्बन के लिए ऑक्टेट हो गया। इस तरह से शेयरिंग हो जाएगा। डॉट फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, सी एच एच, ओके, और <clears throat> यहाँ पे ओ, देखिए ध्यान से, कहीं पे भी कोई डाउट नहीं आने वाला है। तो ये C H three O H का हो गया। तो ये एच वाला पार्ट था, A B C D E F G phosphine का तो दिया था, कोई एक और छूट गया, N H four C L. चलिए ठीक है, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, यहाँ पे कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं है। Okay, A B C D A B C, ये सी वाला पार्ट था। ओके, तो एक मिनट, कुछ गड़बड़ हुआ, डी ये ई था, ये एफ था, ओके, ये जी और ये वाला एच। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन हम लोगों ने 1.1 का बहुत शानदार तरीके से कर लिया। 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो नहीं करेंगे। अब जो है नेक्स्ट वाला में हमें ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग प्रॉब्लम नंबर 1.2 देखेंगे। सिंपल यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर की बात कह रहा है और ये कह रहा है कि कम्प्लीटली कोवैलेंट है। तो कम्प्लीटली कोवैलेंट मतलब शेयरिंग होगा। ओके, शेयरिंग होगा मतलब एटम के बीच में जो कनेक्टेड एटम होगा उसके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बहुत ही कम होगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में प्रॉब्लम नंबर 1.2 करेंगे। अगर आपसे हो पाता है तो आप ज़रूर करके आ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो जैसा भी लगा हो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day, जय हिंद।